So hi everyone, myself Sonu Singh and welcome back to the channel Junior Classes for 9th and 10th class students. So friends, आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ class 10th, अ, board exam से रिलेटेड NCERT मैथ का ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर का Most important Question के बारे में। एंड इससे पहले यार मैं बता दूं कि NCERT बुक से ही मीन्स आपके जो बोर्ड के एग्जाम होते हैं उससे मैक्सिमम क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं वो आपके NCERT बुक से ही पूछे जाते हैं, चाहे वो कोई भी बोर्ड हो, CBSE बोर्ड हो, बीएसईबी बोर्ड हो, चाहे और भी अदर जितने भी स्टेट बोर्ड के एग्ज़ाम होते हैं। तो हम लोग वैसे क्वेश्चन को यार देखने वाले हैं जो कि आपके NCERT के Most important Question होते हैं एंड आपके board exam में पिछले कई सालों से रिपीट होते आ रहे हैं एंड ये सब क्वेश्चन का आपके एग्ज़ाम में आने का चांसेस बहुत ही ज़्यादा है। तो उन सारे क्वेश्चन को यार मैं पूरा टिक कराने वाला हूं आपको। सो मेरा यार रिक्वेस्ट आप लोगों से यही रहेगा कि मैं जो भी क्वेश्चन को मैं टिक कराने वाला हूं उसको आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस कर लो, ठीक है। ये सब क्वेश्चन हर साल बोर्ड के एग्जाम में रिपीट होते हैं एंड मैक्सिमम चांसेस है कि यही सब क्वेश्चन आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछे जाएँ, ठीक है। तो चलो फाइनली वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड फ्रेंड्स, इस वीडियो में यार मेनली मैं आप लोगों को, अ, चैप्टर 8 यानी कि ट्रिग्नोमेट्री, इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री का सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूँ। अ, बाकी आप लोग वीडियो में कमेंट करना कि और भी कौन-कौन से कोई, अ, मीन्स चैप्टर का आप लोग को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दूँ, ठीक है। और जो आप बोलोगे तो मैं सारा चैप्टर का, सभी, अ, चैप्टर्स का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दूंगा, ठीक है। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले यार बात करते हैं हम एक्सरसाइज 8.1 के बारे में, ठीक है। तो एक्सरसाइज वन, 8.1 में यार सबसे मोस्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि प्रीवियस कई ईयर में आपको पूछे जा रहे हैं बोर्ड के एग्जाम में, वो है क्वेश्चन नंबर 2, ठीक है। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 2, tan P minus cot R का वैल्यू आपको मीन्स निकालना रहता है, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन है आपके 1 मार्क्स में मेनली पूछेंगे, जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहते हैं 1 मार्क्स का, उसमें आप लोग को ये क्वेश्चन बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है। एंड उसके बाद फिर, अ, अ, 4 नंबर का क्वेश्चन, ठीक है, 1 सबसे पहला है, 2 एंड then after 4 and उसके बाद फिर फा-, उसके बाद फिर 7 8 एंड 9, ठीक है, 7 8 एंड 9, ठीक है। तो ये 8.1 का सबसे मोस्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो यही इतने क्वेश्चन है, ठीक है, 2 एंड 4 एंड उसके बाद फिर 7 8 9, ठीक है। तो एंड अब यार बात करते हैं आपके एक्सरसाइज 8.2 का एंड आपका पेज नंबर जो है आपका NCERT बुक का 187, ठीक है। तो 8.2 एक्सरसाइज का सबसे फर्स्ट क्वेश्चन का जो है सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो है दूसरा एंड पांचवा, ठीक है। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन का दूसरा एंड पांचवा एंड देन आफ्टर उसके बाद फिर, अ, दूसरा का दूसरा का दूसरा, ठीक है, दूसरा का दूसरा एंड उसके बाद फिर एक तीसरा, ठीक है। तो 8.2 का कौन कौन सा मैंने बताया, पहला का दूसरा एंड उसके बाद फिर, अ, पांचवा एंड दूसरा का दूसरा, ठीक है, दूसरा का दूसरा। यार ये जो है ये एमसीक्यू में मीन्स वन मार्क्स क्वेश्चन में बहुत ही ज़्यादा टाइम्स मीन्स पूछा गया है, ठीक है। तो ये हो गया एंड उसके बाद फिर इसमें एक है तीसरा, ठीक है। तो ये भी आप लोग को मार्क कर लेना है, आपको बुक में मार्क कर लो या तो फिर कहीं पे आप इसको नोट कर लो, ठीक है। एंड अब यार बात करते हैं आपके एक्सरसाइज 8.3 का, ठीक है। तो 8.3 का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पहला का पहला नंबर, ठीक है। ये भी वन मार्क्स क्वेश्चन में बहुत बार रिपीट हुआ है एंड ये क्वेश्चन बहुत ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये वन मार्क्स क्वेश्चन में हमेशा आते रहता है, ठीक है। तो पहला का पहला कर लेना है एंड दूसरा का अगर जो बात करें तो दूसरा का पहला एंड उसके बाद तो फिर थ्री फोर एंड फाइव, ठीक है। पहला का फर्स्ट, दूसरा का पहला and three four five and उसके बाद फिर सबसे लास्ट एक क्वेश्चन सिक्स नंबर करना है, ठीक है। तो ये है 8.3 का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पहला का पहला एंड उसके बाद फिर दूसरा का पहला, तीसरा, चौथा, पाँचवा एंड उसके बाद फिर सबसे लास्ट एक छठा क्वेश्चन, ठीक है। ये मीन्स आपके प्रूव करने के लिए आता है इसको sine B plus C divide by two equal to cos A by two, ठीक है। एंड ये सब सारा का सॉल्यूशन यार आप मेरे को वीडियो में कमेंट करना, तो मैं सारा का सॉल्यूशन भी वीडियो में ला दूंगा, ठीक है। इसी चैनल पे, चैनल पे आप लोग नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मैं NCERT का आपका पूरा सारा यानी कि जितने भी चैप्टर हैं सारा क्लास का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं बताने वाला हूँ एंड सारा का सॉल्यूशन भी लाने वाला हूँ, ठीक है। एंड उसके बाद फिर वन मार्क्स क्वेश्चन वाले का सभी का मैं मीन्स आपको रिवाइज कराने वाला हूँ, प्रैक्टिस कराने वाला हूँ, पूरा अच्छे से मैं पूरा प्रिपरेशन कराने वाला हूँ board exam का, ठीक है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलो अब फाइनली बात कर लेते हैं आपके एक्सरसाइज 8.4 की। सो फ्रेंड्स एक्सरसाइज 8.4 में यार नंबर ऑफ क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है। तो इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात कर लेता हूँ। तो 8.4 एक्सरसाइज का सबसे मोस्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तीसरा है, ठीक है। तीसरा का पहला सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको मीन्स इसका वैल्यू निकालना रहता है। तो थर्ड का फर्स्ट नंबर एंड उसके बाद फिर चौथा में बात करें तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चौथा का पहला एंड उसके बाद फिर चौथा का चौथा, ठीक है। चौथा का पहला एंड चौथा का चौथा, ठीक है। एंड उसके बाद फिर बात करें तो पाँचवा का, पाँचवा का अगर जो बात करें तो इन दोनों में से दूसरा सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मीन्स पाँचवा का ऐसे अगर जो बात करें तो पहला एंड दूसरा दोनों मीन्स board exam में, लेकिन सबसे ज़्यादा बार जो पूछा गया है वो दूसरा सबसे ज़्यादा बार पूछा गया है, ठीक है। तो इसलिए ज़्यादा चांसेस है। तो आप लोग यार मीन्स प्रैक्टिस कर लेना पाँचवा के पहला एंड दूसरा का दोनों का, ठीक है। तो इसमें मीन्स ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा है। एंड फाइव नंबर का और भी क्वेश्चन है, ठीक है। फाइव नंबर में टोटल टेन क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है, जिसमें से कि पाँचवा का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सेकेंड नंबर। एंड उसके बाद फिर अगर जो बात करूं तो फोर सिक्स एंड नाइन टेन, ठीक है, फोर एंड सिक्स एंड फिर नाइन एंड टेन, ठीक है। ये सब जो है पाँचवा का पाँच क्वेश्चन, ठीक है। पाँचवा का जो दस टोटल दस क्वेश्चन दिया हुआ है, लेकिन पाँचवा में सबसे मोस्ट जो इम्पोर्टेंट है वो फाइव का सेकेंड एंड उसके बाद फिर फोर सिक्स नाइन टेन, ठीक है। तो ये सब हो गया एट पॉइंट फोर एक्सरसाइज में आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये सब जितने भी क्वेश्चन मैंने बताया ये सब का आप लोग को अच्छे से मीन्स पूरा अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है।